Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी Addiction स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane में एज अ साइकेट्रिस्ट कई सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज हम बात करेंगे tension headache पे। Tension यानी stress और stress की वजह से होने वाला headache यानी सिर दर्द, उसको tension headache कहते हैं। मैंने काफ़ी वीडियोस में ये बात की है कि stress ये हर एक को आता है, हम कितना भी ना चाहे तो भी stress ये हमारी लाइफ में एक हमारे लाइफ का भाग बन चुका है और हर चीज़ में stress आता है। जैसे कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स है, वो मैनेज करने हैं, वर्क प्लेस पे प्रॉब्लम्स है, जॉब इनसिक्योरिटीज़ है, फैमिली प्रॉब्लम्स है, रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स है, ऐसे एन नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स हमारे लाइफ में चलते रहते हैं जिससे हमें stress आता है और stress की वजह से उसका रूपांतर headache में हो सकता है और इसलिए वो tension headache शुरू हो जाता है। ये बहुत कॉमनली पाया जाता है, ऑलमोस्ट 8 टू 10% लोगों में tension headache पाया जाता है और ज़्यादातर महिलाओं में tension headache का प्रॉब्लम है। अब tension headache दो प्रकार के होते हैं, एक होता है इंटरमिटेंट headache और दूसरा होता है क्रॉनिक headache. इंटरमिटेंट headache यानी महीने में 10 से 15 बार headache होना tension की वजह से, और क्रॉनिक headache यानी लगातार headache चलता ही रहना, काफ़ी काफ़ी दिनों तक, महीनों तक headache होते रहना, उसको क्रॉनिक headache बोलते हैं। जनरली क्या होता है कि अगर इंटरमिटेंट headache को डायग्नोज नहीं किया गया, treatment नहीं ली गई, तो वो क्रॉनिक headache में उसका रूपांतर होने के चांसेस होते हैं। जनरली headache एक पर्टिकुलर टाइप का होता है और उसके लक्षण भी एक पर्टिकुलर टाइप के होते हैं, जैसे रिंग, रिंग जैसा या बैंड जैसा सर के इर्द गिर्द लगना, ऐसा लगना कि टाइट किसी ने बैंड बांधा है और फिर वो धीरे धीरे फ्रंटल साइड से बढ़ के पीछे उसको वो रिफ्लेक्ट होता है और फिर सर दर्द होना, गर्दन में दर्द होना, पीठ में दर्द होना, कंधों पे दर्द होना, ऐसा वो शुरू हो जाता है। हम काफ़ी बार देखते हैं कि हम हमारी गर्दन में इतना दर्द होता है कि अगर हम साइड में भी मूव करने की कोशिश करें तो भी अकड़ाव लगता है, या फिर कंधे इतने हेवी लगने लगते हैं, ऐसा लगता है किसी ने उस पर वज़न रख दिया हो, इतना पेन या पेनफुल हमको वो लगता है। ये सब tension headache के ही लक्षण है।
और ये tension headache जनरली दिन भर अगर रहा तो शाम को बढ़ जाता है और उसकी वजह से क्या होता है, हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते, अटेंशन नहीं दे पाते, एक आधी चीज़ कंप्लीट नहीं कर पाते, उसकी वजह से हमारा प्रोडक्टिविटी आउटपुट कम हो जाता है और हमारी मिस्टेक्स ज़्यादा होती है। और अगर ऐसा लगातार चलता रहा तो हमको कॉन्फिडेंस प्रॉब्लम्स भी शुरू होते हैं। अ, हमारा दिमाग अ, काम करना बंद कर देता है, कन्फ्यूजन बहुत होता है और ऐसा लगता है कि अभी सब छोड़ दे। ऐसी सिचुएशन कभी-कभी आ जाती है tension headache की वजह से। तो जनरली ये डायग्नोसिस होना बहुत इंपॉर्टेंट है। Headache जनरली लोग क्या करते हैं कि फैमिली डॉक्टर के पास जाते हैं या फिर आँखों का टेस्ट करते हैं, या उनको ऐसा लगता है कि कहीं साइनसेस में प्रॉब्लम है इसलिए वो साइनसेस के लिए टेस्ट करते हैं और ये सब रिपोर्ट्स नॉर्मल निकलते हैं। फिर वो जाते हैं सिटी एमआरआई के लिए और सिटी स्कैन कर लेते हैं, एमआरआई कर लेते हैं, लेकिन सब रिपोर्ट्स जो है वो नॉर्मल निकलती है। और फिर आखिर में फिर वो साइकेट्रिस्ट के पास आते हैं। जनरली ये जो डायग्नोसिस है ये बहुत लेट होता है क्योंकि वो सब जांच करने के बाद साइकेट्रिस्ट के पास आते हैं, इसलिए फिर treatment जो है उसमें थोड़ी देरी हो जाती है। treatment अगर बात करें तो सिक्स टू एट मंथ्स का treatment लेना ज़रूरी है। उसमें एंटी anxiety मेडिसिन, क्योंकि anxiety बहुत बढ़ जाती है इसलिए stress बढ़ जाता है और stress की वजह से भी anxiety बढ़ जाती है, तो इसलिए एंटी anxiety मेडिसिन है क्लोनाजेपाम, अल्प्राजोलाम, वो मदद करती है, या फिर प्रोप्रानोलोल है जो मदद करता है। एंटी डिप्रेसेंट्स है क्योंकि stress की वजह से stress को कम करने के लिए एंटी डिप्रेसेंट्स की मदद से भी हम headache को कम कर सकते हैं। और फिर उसके साथ साथ और जो मेडिसिन्स है उसकी मदद हम ले सकते हैं। इसके साथ रिलैक्सेशन टेक्निक्स है और stress मैनेजमेंट हमको सीखना है। stress मैनेजमेंट में एक्चुअली क्या है कि हमको stress को कोप कैसे करना है, कोप अप कैसे करना है stress से, ये हमको सिखाया जाता है। इसलिए stress मैनेजमेंट टेक्निक्स हमें जाननी है क्योंकि stress तो ऑनगोइंग है, stress चलता ही रहने वाला है। हम अगर काम कर रहे हैं, दुनिया में जी रहे हैं तो stress तो चलने ही वाला है, लेकिन stress से उभरना कैसे है ये हमको stress मैनेजमेंट टेक्निक्स में बताया जाता है। रिलैक्सेशन में stress आया है तो रिलैक्स रह के हमारा फोकस कैसे बढ़ा है, इसके लिए रिलैक्सेशन टेक्निक्स जानना ज़रूरी है। उसके साथ साथ हिप्नोथेरेपी, हिप्नोथेरेपी या हिप्नोसिस भी बहुत यूज़फुल है। और इसके साथ सीबीटी यानी कॉग्निटिव बिहेवियर therapy, इसमें क्या होता है कि हमको हमारे स्ट्रेसर्स आइडेंटिफाई करने होते हैं और उस पर फिर एक्शन लेना होता है। जनरली क्या होता है कि लोगों को ऐसा लगता है कि headache हो रहा है, tension तो चलते ही रहता है, लेकिन stress कौन सी वजह से आ रहा है, tension कौन सी वजह से आ रहा है, वो समझ में नहीं आता है। इसलिए हमको आइडेंटिफाई पहले करना ज़रूरी है कि stress किस वजह से आ रहा है। ऐसे अलग अलग टेक्निक से, therapy से हम ये headache से पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट बाहर आ सकते हैं। headache जनरली माना जाता है कि दो प्रकार के, यानी tension headache और migraine का headache. हमको काफ़ी पेशेंट्स या लोग हमको पूछते हैं कि हमको migraine का headache और tension headache में क्या फ़र्क है। तो आज हमने tension headache के बारे में डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में मैं migraine के headache के बारे में बताऊंगी, tension headache और migraine headache में क्या फ़र्क है इसके बारे में बताऊंगी। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो के द्वारा जानकारी पहुंचाने की कोशिश कीजिए। धन्यवाद।